हेलो और वेलकम टू टीवी का पटाका वोल दोस्तो एंटर्टेइन्मेंट जगत की खुबसूरत हसीना दिवुलीना भटचैर जी की शादी क्यू नहीं है आखिर उनके परिवार वालों को मनसूर क्यू भाई के साथ साथ मा ने भी नराजगी को जाहिर किया है बहुत बड़ आक्ट्रेस है जिनके फैन फालोंग महुत जादा है घर घर की आदर्श बहु है उन्हीं के शादी इतनी चोटी सी सेर्मनी में कैसे हो गई फैंस को इस बारे में बहुत जादा अटपटा लगा था कई सवाल खड़े हुए ट्रोल भी किया गया लेकिन सबसे ज्यादा ट्र लोग अपनी जिन्दगी में सिर्फ खुद के बारे में ही सोचते हैं और तभी उनके जिन्दगी के रिष्टे सही तरीके से वो निभा नहीं पाते और फिर इसी बात तो उन्हें आश्चर रहे होता है वेल दोस्तों आपको बता दे कि इसी के साथ साथ अभी अभी जो बह देवोलीना भटचैर जी की मा शादी के हर फंक्षन में शिर्कत करती हुई नजर आई बेटी को गले लगाया उसका माथा भी चूमा हल्दी सेरमनी में भी वो नजर आई लेकिन दोस्तों ख़वर है कि देवोलीना की मा को भी ये शादी एकसेप्ट नहीं थी वो इस शाद वोल दोस्तों इसके पीछे की बड़ी वज़ा निकल कर ये सामने आई है कि एकस्क्लूजिव इंटरव्यू के दोरान जब भाई की नराजगी सामने आई तो उनकी मा का यानि की देवोलीना भटचैर जी की मा का इंटरव्यू लेना चाहा लेकिन मा ने कुछ भी कहने से इ रिष्टा मंजूर नहीं है वो सिर्फ अपनी बेती के लिए अपना फर्ज निभाने पहुंची थी वैल आपको एक और बड़ी खबर बता दे कि देवोलीना के भाई के नराजगी इस हद तक बढ़ चुकी है कि सोशल मीडिया पर देवोलीना भटचैर जी के भाई ने सब्सक्राइब नराज है और उन्होंने उन्हें फॉलो करना छोड़ दिया है साथ ही साथ यह खबर भी है कि देवोलीना अभी भी सोशल मीडिया पर उन्हें फॉलो कर रही है यानि कि कहीं न कहीं यह कहा जा सकता है कि देवोलीना की तरफ से रिष्टा है लेकिन भाई ने रिष्टा तोड़ दिया है सोचल मीडिया पर घर का ये बवाल अब बहुत जादा सुर्ख्या बटो रहा है हर तरफ यही खबर है कि या खिर भाई सही है या बहन का प्यार सही है भाई की फिक्र सही है या बहन का अपने प्यार पर भरोसा सच है आपको क्या लगता है दोस्तों भाई की फिक्र चीतेगी भाई की नराजगी चीतेगी या देवलीना का प्यार भाई को और परिवार वालों को मना लेगा हमें अपने व्यूज कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना अपना भूले